कि नमस्कार दोस्तों ओप्संग्यान चैनल में आप लोगों का स्वागत है दोस्तों मैं आप लोगों से कह रहा था कि मार्केट में बाइंग आ रखी है और आपने देखा आज मार्केट ने किस देगे से बहुत अच्छी रिकवरी दिया है और उमीद करता हूं दोस्तों से यह recovery अब continue रहे थोड़ा हो सकते हैं दोस्तो इसी range में consolidate करती रहे लेकिन हमने जो इस्टोक ले रहे हैं दोस्तो काफी अच्छी जगे पर ले रहे हैं या तो breakout पर लेते हैं हम लोग इस्टोक या फिट 200 येवे के पास लेते हैं तो आज जो इस्टोक ले रहा हूं दोस्तो उ कंसिडर करता हूं मतलब जब भी कोई श्टोक दोस्तो breakout देके अपने एक दोको आप लोगों ने कहावस सुनी है तो जो भी श्टोक के अंदर ट्रेंडिंग श्टोक है दोस्तों अगर अब साइट का ट्रेंड चल रहे हैं तो इस्टोक को फोलो करो लेकिन अब ऐसा नहीं करने एक श्टोक को पकड़ने के दोस्तों की इस्टेशन होते हैं जो कि मैंने बता रहा के आपको 20-EM, 50-EM, 200-EM, मैं अपने हार एक वीडियो के अंदर 20-EM, 50-EM, 200-EM, के उपर फोकस करता हूं क्योंकि ये मुझे अच्छे श्टेशन लगते हैं दोस्तों और जब भी मुझे और अच्छी है इनि के ऐसपास मिलते हैं तो मैं जुरूर इन इन इना कंशिडर करता हूँ और अच्छी श्टॉक मिलते हैं तो जुरूर लेता ओ दोस्तो साथ मैं जो ट्रेंड फोलो करते हूँ डून हम फोलो करते हुए आरे तो उन्मी स्टॉक को जुरूर visit to दोस्तो जो यह stock है IEX यह long term का भी अच्छा candidate हो सकता है दोस्तो आप लोग इस stock के अंदर SIP भी कर सकते हो आप लोग हर महीने इस stock को buy करते हो long term में दोस्तो मुझे उमीद है कि इसमें काफी अच्छा return हमें देखने को मिल सकता है आप लोगों को इस stock को दोस्तो जब भी dip में मिलता है जोर भाय करा करो काफी अच्छा company का fundamental है debt free type की company है दोस्तो monopoly टाइप का इसका business है तो काफी अच्छा है दोस्तो मतलब सब कुछ इसके अंदर काफी अच्छा है एक बार इसका दोस्तो लेवल भी discuss कर लेते हैं हला कि मैंने आपको बता है जब भी कोई 22 श्टोक होते हैं 50-50 के श्टोक होते हैं तो उनके अंदर में ज्यादा लेवल देखता है नहीं हो दोस्तो लेगन फिर भी क्योंकि हमें हमेंसे अपना विकेट को ध्यान दखना है कोई कितनी अच्छा श्यरों दोस्तों अगर चार्ट नेगेटिव होता है तो निकल जाने में फाइदा होता है तो इस श्टोक का भी देख लेते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट आपको इसे कंसिलेर करना है 550 के आसपास दोस्तों इस टॉक काफी तेजी से उपर गया है तो हो सकता है काफी तेजी सगा कभी नीचे आता है तो 550 का भी दिखा दे आप लोगोंने कई बार देखा इस टॉक किस तरीके से लगता नहीं कि वहां तक जाएंगे लेकिन चले जाते हैं तो हमें पते ही होगा कि हम तो पहले से तयार बैठे होंगे कि 550 पर हमें करने तो इसलिए टेंसर नहीं लेंगे और लास्ट को कवर करना है दोस्तों जीरो के आसपास यहां पर अपने 30 परेशंट कैपिटल लगा सकते हो दोस्तों तो इससार से स्टॉक को आपको अपने पोटफोलियो में कंसिडर करना है वैसे काफी अच्छा स्टॉक है दोस्तों मुझे तो जब भी डिप में मिलेगा 200 यह में के पास अगर मिल गया अगर कंपनी का देवेन्यू और कंपनी का प्रॉफिट दोनों यह आपको बढ़ती हुए नजर आ रहे होंगे और बहतीन तरीके से बढ़ती हुए नजर आ रहे होंगे दोस्तों अगर फैनेंशल स्टेट्मेंट की बात करें तो तीनों ही पॉइंट यहां पर आपको गिरिन नजर आ दें जहां पर इंडेस्ट्री का रेवन्यू ग्रॉफ 6.3 परसेंट है वहां पर इस कंपनी का रेवन्यू ग्रॉफ 12.22 परसेंट है और मुस्ट डबल के आसपास है दोस्तो इसके अंदर बैलेंशिक का भी एकर मैं पॉइंट देखू तो यहां पर इन्होंने दो पॉइंट दे रहे हैं और दोनों ही आपको गिरिन नजर आ रहे हैं तो कफी बहती ही ने दोस्तो इसके अलावा आप में एक लास्टी जो देखता हूं दोस्तो जब भी स्ट स्टेंबर क्वार्टर के अंदर अब तक की सबसे कम होल्डिंग है दोस्तों इनकी 39.13% तो डिटेलर एक्जिट कर दें दोस्तो तो आप लोग एंट्री ले लो अपनी FIA दबा के माल उठाने में लगे हुएं DIA निकल दे हैं Mutual Fund ने भी पिछले quarter से अपनी holding increase करी है पर मोटर तो इसके अंदर है नहीं दोस्तों सारा गेम ही पब्लिक के अंदर चल दा है और अच्छे अच्छे लोगों के पास इस्टो तो आप लोगों को अच्छी जगे पे म पास मिल दें तो आप लोगों इसे कंसीडर कर सकते हैं उमीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को मेरे विडियो बसंद आया होगा और आ पोके लिए काफी फाइदे मनन दोगा इस ऐसा के साथ दोस्तों अपने इस वीडियो को समाप्र करता हूँ धन्नेवाद